Hello friends, welcome in Rashmi's kitchen. आज मैं व्रत में खाने वाली आलू और मटर की ये टेस्टी सब्ज़ी बनाऊंगी। अक्सर व्रत में हल्का खाना खाने के कारण मुंह फीका फीका लगता है, तो आप इस चटपटी सब्ज़ी को ज़रूर बनाएं। इसे बनाने के लिए मेरे पूरे वीडियो को ध्यान से देखें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए आलू और मटर की टेस्टी और चटपटी सी सब्ज़ी बनाती हूँ। सब्ज़ी बनाने के लिए दो टमाटर, एक इंच अदरक और दो हरी मिर्च मैं ली हूँ। इसे इस तरह से रफली चॉप कर लें। इन सभी का पेस्ट बनाकर तैयार करना है। अच्छे से काटने के बाद इसे एक मिक्सर जार में डाल दें। अदरक को भी काट लें, हरी मिर्च को भी काट कर इसका फाइन पेस्ट तैयार कर लें। ये देखिए, अदरक, टमाटर और हरी मिर्च का पेस्ट बनाकर मैं तैयार कर ली हूँ। अब सब्ज़ी बनाने की ओर चलें। सब्ज़ी बनाने के लिए कढ़ाई में दो चम्मच Cooking oil डालें। उसमें जीरा, तेज़पत्ता और सूखी लाल मिर्च डालकर उसे पकने दें। फ्लेम को लो पे रखें ताकि कढ़ाई बहुत ज़्यादा गर्म ना हो। जीरा पक गया है, अब फ्लेम को लो पे ही रहने दें। सूखे मसाले डालें, हल्दी का पाउडर, धनिया का पाउडर और लाल मिर्च का पाउडर डालें। यदि आप तीखा कम खाना चाहते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा कम कर सकते हैं। सूखे मसालों को मिक्स करें, इसे भुनना नहीं है, नहीं तो ये जलने लगेगा। फ्लेम को लो पे ही रहने दें और इसमें तैयार किया हुआ टमाटर का पेस्ट डाल दें, मिक्स कर दें। टमाटर का पेस्ट मिक्स करने के बाद इसमें नमक डाल दें। व्रत में खाने वाला सेंधा नमक डालें, मिक्स कर दें। फ्लेम को लो पे रख के इसे ढक दें और मसालों से तेल बाहर आने तक पकाएं। तीन चार मिनट तक मसालों को लो फ्लेम पे पकाने के बाद ये देखिए मसालों से तेल बाहर आ रहा है, मसाला अच्छे से भुन गया है। अब इसमें एक कटोरी मटर डाल दें, मिक्स कर दें। मैं सभी इंग्रेडिएंट और उसका मेजरमेंट डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ। इसे ढक दें, लो फ्लेम पे तीन चार मिनट तक पकने दें ताकि मटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। तीन चार मिनट तक लो फ्लेम पे पकाने के बाद इसमें अच्छा सा स्टर दें। मटर और मसाले अच्छे से भुन गए हैं, मटर भी थोड़ा सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें बॉयल किए हुए दो आलू मैं ली हूँ। एक आलू को इस तरह रफली चॉप करके डाली हूँ। ये देखिए, दूसरे आलू को हाथ से इसी तरह रफली तोड़ कर डालें। इससे सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा और ग्रेवी भी एकदम मिली जुली बनेगी। अच्छा सा स्टर दें।
आलू को डालने के बाद लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे तीन चार मिनट तक भूनें। बॉयल आलू को इस तरह से भूनकर बनाएंगे तो सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। आलू के साथ मसाले और मटर अच्छे से भून गए हैं। अब इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल दें। मैं यहाँ पे हाफ कप पानी डाली हूँ। अच्छा सा स्टर दी। ग्रेवी की थिकनेस आप अपने टेस्ट के अनुसार एडजस्ट कर सकते हैं। इसमें गरम मसाला का पाउडर छिड़क दें। मिक्स करके इसे तीन चार मिनट तक ढककर लो फ्लेम पे पकाएं। तीन चार मिनट तक पकाने के बाद ये देखिए सब्जी कितना यमी दिख रहा है और इसकी खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। इसमें बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती छिड़क दें। यदि आप तीखा पसंद करते हैं तो हरी मिर्च काट कर डाल दें। फ्लेम को बंद कर दें और इसे ढककर एक दो मिनट तक रहने दें, फिर इसे सर्व करें। दो तीन मिनट के बाद ये देखिए सब्जी तैयार है। इसे सर्विंग बाउल में सर्व कर लें। ये देखिए सब्जी का टेक्सचर एकदम मिली-जुली सब्जी बनी है, बहुत ही यमी है। आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें। मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।